एल पाँच एस एक फ्यूजन सर्जरी या एल पाँच एस एक की फ्यूजन प्लस फिक्सेशन सर्जरी किया है। लिहाजा अगर एल पाँच एस एक फ्यूजन या फिक्सेशन की ज़रूरत हो तो आमतौर पर सर्जरी का इशारा इन्फेक्शन, सदमे या रीढ़ की हड्डी में कोई अदम इस्तेहकाम की तरह होता। शाज़ व नादिर ही रीढ़ की हड्डी की सर्जरी के लिए भी हमें एल पाँच एस एक पर फिक्सेशन और फ्यूजन सर्जरी करने की ज़रूरत है। लिहाजा अगर रीढ़ की हड्डी में स्पॉन्डिलोलिस्थेसिस की शक्ल में अदम इस्तेहकाम है, जिसका मतलब है कि अगर एक हड्डी दूसरी हड्डी के ऊपर फिसल रही है तो ये अदम इस्तेहकाम का सबब बनता है। आमतौर पर यह उम्र के साथ होता है जब डिस्क के इन्हितात के साथ जोड़ों का तनज़्ज़ुली होता है। शाज़ व नादिर ही ऐसा हो सकता है कि हड्डी के किसी हिस्से में टूट फूट की वजह से, जिसे पार्स कहा जाता है, जिसकी वजह से एलिटिक कहा जाता है। एल पाँच एस एक T L I F surgery रीढ़ की हड्डी की दोबारा सर्जरी के मामलात में भी ज़रूरी हो सकती है जब मरीज़ पिछली स्लिप डिस्क सर्जरी, डिस्क हटाने की सर्जरी से गुजर चुका हो और फिर दोबारा इसी सतह पर डिस्क का फैलाव होता है जिसकी अलामात पैदा होती हैं। इसके बाद हम बाज़ औक़ात एल पाँच एस एक पर फिक्सेशन और फ्यूजन सर्जरी की शक्ल में नज़र सानी की सर्जरी के लिए जाते हैं। अब ये माइक्रोस्कोपिक तरीक़ा या एंडोस्कोपिक तरीक़ा से किया जा सकता है। जब हम खुर्दबीन के नीचे करते हैं तो चीरा रीढ़ की हड्डी के बीच में आता है। ये एक छोटा चीरा होता है जिसके ज़रिए हम पेच और सलाखें लगाते हैं और हम हड्डियों के दरमियान मसनूई स्पेसर या पिंजरा लगाते हैं। हम एक खुर्दबीन का इस्तेमाल करते हुए असाब को खोलते हैं। लिहाजा ये मजमूई तौर पर एक बहुत ही महफूज और मुअस्सर सर्जरी है। इसी तरह का तरीक़ाकार एंडोस्कोपिक या कम से कम हमला आवर सर्जरी के ज़रिए भी किया जा सकता है। इस सूरत में चीरा रीढ़ की हड्डी की तरफ आता है, यानी मरकज़ में नहीं बल्कि रीढ़ की हड्डी के अतराफ़ में थोड़ा सा होता है और उसके ज़रिए हम ट्यूबें लगाते हैं और पिंजरे, पेच, सलाखें लगाने और खोलने की पूरी सर्जरी करते हैं। असाब लिहाजा ये एल पाँच एस एक पर फ्यूजन सर्जरी करने के दो इंतहाई महफूज और मुअस्सर तरीक़े हैं। अगर सर्जरी सही वजह से की जाए और दुरुस्त तरीके से इशारा मरीज़ में किया जाए तो नताइज बहुत अच्छे होते हैं। आम तौर पर हम सर्जरी के अगले दिन मरीज़ को चहल कदमी कराते हैं और मरीज़ आराम से खड़ा होकर चल सकता है। हम मरीज़ को सर्जरी के बाद तीसरे दिन घर भेज देते हैं। शुक्रिया।